सोलन में आज नीजी बसों के पहिये पूरी तरह थमिए रहे नीजी बस चालकों नहीं परदेश सरकार को पहले ही आगा किया था कि अगर उनकी मंगे नहीं मानी गई तो भै अपनी बसों को गाटे में नहीं चलाएंगे लेकिन परदेश सरकार ने उनकी मांगों पर कोई कोड नहीं किया जिसको लेकर समूचे परदेश में नीजी बस संजाल को ने बसों को नहीं चलाया बसों के ना चलने से शेहर बासियों को बारी दिक्कतों का सामना करना पड़ा लोग अपने गंतब्य स्थान तक समय पर नहीं पहुँच पाए जिसकी बज़े से उनके आवर्शे काम समय पर नहीं हो पाए यही बज़ा रही कि सोलन बासि बेहत परिशानी में दिखे यहां तक की बेवसाईयों का बेपार भी खासा प्रभावित हुआ सोलन शहरबासियों और नगर परश्चित के पारशत अभे शर्मा ने तीकी प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि बसों के ना चलने के बचा से उन्हें भारी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है एक मेला समय पर इंटर्व्यू देने नहीं पहुँच पाई और जहां 35 रुपए खर्च होते थे मजबूरी में 90 रुपए खर्च कर सोलन पहुची उन्हें ने बताया कि सोलन में ओटो चालक भी उनकी मजबूरी का फाइदा उठा कर मनमाने रेट मांग रहे थे पार्षत अभे शुर्मा ने कहा कि जहां एक और बसों के ना चलने से सोलन की चंता बहुत परिशान नजर आ रही है पहीं दूसरी और निजी बस ओपरेटर करोना नीमों के चलते खाटा से रहे हैं इसलिए सरकार को चाहिए कि बैं उनकी मांगों पर गोर करे और समस्या को सुझायर ताकि किसी भी नागरिक को कोई असुबिता ना हो सब्सक्राइब करेंगे और अपना इंट्रव्यू डिले करूं एक दिन के लिए भी नहीं कर सकते हैं तो मुझे आना ही पड़ा अब आप अपना सफर कैसे टेकरेंगे अब यह है जितने में से चार्जर्व मांगे मुझे पे करना ही पड़ेगा क्युंकि मेरा इंट्रव्यूर मुझे जाना ही है मुझे लगता है कि जहां गवर्मेंट को सब के बारे में सोचना चाहिए क्योंकि मैं इस बात से मैं डिनाय नहीं कर सकती हूं कि महंगाई बहुत बढ़ रही है महंगाई बहुत जादा बढ़ रही है और सब की जरूरते हैं सबने अपने घरों को बच्चों को पालना है आगे सबकी अपनी दिन चरिया है सबका अपना खर्चा है तो आइधिंग सो कि गुवर्मेंट को इस वर भी ध्यान देना चाहिए अगर उन्हें यह स्टैप लिया है तो एनिहाओ कोई ना की बैंसे पर चल रही है तो लोगों को काफी मुश्किल होगा और ऐसे कोविड के टाइम पर और ऐसा हर्ताल पर जो जाना पड़ रहा है नीजी बस चालकों को तो यह एक काफी गंबीर मसला है और लोगों को परशानी का सामना करना पड़ रहा है तो प्रदेश सरकार से यह अगरे करना चाहते हैं मेरी यह रिक्वेस्ट है कि जो भी उनकी रिलेक्सेशन है जो प्राइवेट बस मालिक ओनर्स है उनको रिलेक्सेशन दी जाए सरकार की तरफ है हमारे को मजदरादमी है हम प्रफित बस में मेट की सप्ले करते हैं से हमार को दिकत आ रहा है सब्स इसे बहुत है सब्सक्राइब बहुत आज है आँ लोग तो ज्यादा आँ लोग परिशाने हैं तो अब आपना सफर कैसे देख रहे हैं अब वेट करेंगे या फिर टैक्सी प्यारा करेंगे अब सब को दीकता रही है सब पैसेंजर यहाँ पर खड़े है सब बेट का हरे हैं तो अब करहे है तो आपंसे इंति Jessica रहे हैं लोहीत है व्मीप्राषली प्रेविट है हमारे साइड कोई निगई वहा और सिरकारी चल रही है बस लोकल चल रही है घरवाले भी इंतिजार कर रहे हैं कि आये ने भी तक फिर हम बता रहें कि वस्टो के ना होने की कारून नहीं आ रहे हैं